हेलो दोस्तों, सुप्रभात, जय Shri Krishna, Radhe Radhe, my soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, अभी का जो वीडियो है ये है आपके पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स, उनकी करेंट एनर्जी। अगर आप कांटेक्ट में हो, नो कांटेक्ट सिचुएशन में हो, या फिर एक दूसरे से नाराजगी है, तो इस वक्त आप, आपके पार्टनर आपके लिए क्या फील कर रहे हैं, क्या वो आपके बारे में सोच रहे हैं इस वक्त, क्या वो मैसेज देना चाहते हैं और कौन ऐसी बातें हैं जो आपसे वो छुपा रहे हैं। तो यहाँ मैसेज के माध्यम से देखूँगी कि आपके पार्टनर आपसे क्या बातें छुपा रहे हैं जो कह नहीं पा रहे हैं, जो उनका माइंड, उनका सोल कह रहा है इस मैसेज के माध्यम से। तो देखिए, अगर रेजोनेट करती है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि उनका सोल, उनका माइंड कह रहा है, वो नहीं बोल पा रहे हैं और ये प्लानिंग कर रहे हैं, तो आखिर वो क्या मैसेज देना चाहते हैं। तो देखिए क्या आपके पर्सन कह रहे हैं। जस्ट गाइड कीजिएगा मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स क्या है। एंजल्स गाइड कीजिएगा, डिवाइन गाइड कीजिएगा, ऑल आर्कएंजल्स गाइड कीजिएगा। ऑल साइन मेल फीमेल सबके लिए है। एंजल्स गाइड कीजिएगा, दिव्य शक्ति गाइड कीजिएगा, कृष्ण गोविंद गाइड कीजिएगा। ओवर थिंकिंग फिर चल रहा है डियर, आपके पर्सन फिर सो नहीं पा रहे हैं। थर्ड पार्टी इश्यू प्लानिंग लेकिन ऑफर करना चाहते हैं, आप घबराओ मत ये कहना चाहते हैं। कास्ट इश्यू की वजह से आपकी बात नहीं बन पा रही है, शायद पेरेंट्स नहीं मान रहे हैं या फिर आपके पार्टनर के पेरेंट्स नहीं मान रहे हैं, लेकिन आपको वो छोड़ भी नहीं सकते हैं, मजबूर हैं इस वक्त ये कहना चाहते हैं। हनीमून, ओवर थिंकिंग, सॉरी, आप परफेक्ट हो। कुछ कर्मा से रिलेटेड आपके पार्टनर अभी रिलीज नहीं कर पा रहे हैं अपने कर्मा को, ठीक है, जिस वजह से ओवर थिंकिंग करना, स्ट्रेस लेना, ओवर थिंकिंग, मिसिंग एनर्जी बहुत है। थर्ड पार्टी इशू है, लेकिन फिर भी आपसे एक मौका जरूर मांग रहे हैं कि सब कुछ ठीक कर सकता हूँ। सेवन चक्र का मेडिटेशन अगर आप कर रहे हो तो ठीक है, नहीं कर रहे हो देखिए स्ट्रेस का कार्ड आया ना डियर, आपके पर्सन बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये करियर को लेकर भी बहुत चिंतित हैं डियर, ठीक है। आपके पर्सन उनको अवेयरनेस को लेकर भी बहुत चिंतित हैं। Angel, you are my angel, you are complete me. देखिए आ रहे हैं आपके पार्टनर आपकी तरफ। थर्ड पार्टी इश्यू तो है, लेकिन वेट, वेटिंग एनर्जी भी है डियर, इनर वर्क और मेडिटेशन ये आप लोग के लिए गाइडेंस है। अगर आप हार्ड वर्क कर रहे हो, इनर वर्क कर रहे हो, मेडिटेशन कर रहे हो, अपने आप को हील कर रहे हो डियर, तो ये अच्छी बात है। अगर नहीं कर पा रहे हो तो कुछ ब्लॉकेज है जिस, जिन्हें वेटिंग एनर्जी आ रही है, ठीक है, ये आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है, है ना।
क्योंकि सबके अपने कर्मा अपने ब्लॉकेज होते हैं। तो यहाँ पे आपके पर्सन की जो एनर्जी है, देखिए ये पर्सन बहुत मिस कर रहे हैं आपको, ठीक है। ये पर्सन आपके बिना जी नहीं पा रहे हैं, रह नहीं पा रहे हैं, रह रहकर ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, ओवर थिंकिंग कर रहे हैं आपके पर्सन, ठीक है। अब ये पर्सन को ऐसा फील हो रहा है कि शायद आपके बिना नामुमकिन है, नामुमकिन है रहना आपके बिना, क्योंकि आप उनकी एंजल हो। Parents issue, third party issue आ गई, ठीक है, जिस वजह से घर का माहौल ठीक नहीं है, घर में घर का वातावरण बिल्कुल अच्छा नहीं चल रहा उनके लाइफ में। कास्ट इशू की वजह से पेरेंट्स नहीं मान रहे हैं या फिर आपके पेरेंट्स नहीं मान सकते हैं डियर, यहाँ आपकी मैं एनर्जी देख पा रही हूँ। और जिस वजह से आपके पार्टनर भी ओवर थिंकिंग करते हुए नजर आ रहे हैं, काफी स्ट्रेस ले रहे हैं, शायद वो डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं या फिर आपके तरफ एक्शन नहीं ले पा रहे हैं, ठीक है। ये रात भर सो नहीं रहे हैं, इनकी नींद उड़ चुकी है, ठीक है। थर्ड पार्टी इशू आकर बैठ चुकी है, जहां आपके पार्टनर हो सकता है कि लीगल इशू से गुजरना है डियर, ठीक है। और देखिए कुछ भी हो जाए आपके पार्टनर जीत पर, हाँ भले ही सोसाइटी समाज को लेकर चलते हैं, जरूर चलते हैं, लेकिन आपके बिना जीना भी उन्हें दुश्वार है, वो आपको लेकर ही चलेंगे, ये उनकी भी जिद है। हाँ शायद वो आपसे बात शेयर ना कर रहे हो, ठीक है, शायद वो आपसे बात शेयर ना कर रहे हो, लेकिन वो टूट रहे हैं, ठीक है। वो किस्मत हमको ले आई है गुलशन से वीराने में, इस वीराने में, कैसे गाना है डियर? हम्म, ये गाना, आपको हमसे बिछड़े हुए एक जमाना बीत गया, अपना मुकद्दर। गाना तो आगे लंबा मुझे नहीं आता डियर, बस ये एनर्जी मुझे गाना की आई डियर, तो ये बहुत मैच हो रहा है शायद। मतलब इनको लग रहा है जो लाइफ आपसे जो मिली है ना, ये एक गुलशन था, अब ये वीराने में है। गाना का मैं पूरा नहीं, थोड़ा थोड़ा शब्द और वर्ड पकड़ पा रही हूँ। ये गाना में है कि ये पर्सन आपके लिए बहुत ही पैशनेट है। अब मजबूरी यहाँ पे इस पर्सन को ये हो रही है कि caste issue, parents issue, third party issue, सबके अपने अपने थर्ड पार्टी हो सकते हैं, किसी के लिए करियर भी है डियर, ठीक है। शायद उनके फाइनेंशियली मतलब ग्रोथ अच्छी नहीं है, ठीक है, जॉब नहीं है, करियर अच्छी नहीं है, और ये हर कोशिश करें और अच्छी इनकी जॉब नहीं हो रही, अच्छी बिजनेस नहीं चल रही है, करियर में सफलता नहीं मिल रही। किसी के पार्टनर के साथ ऐसा हो रहा है, किसी के पार्टनर के पास थर्ड पार्टी इशू है जहां उनकी फैमिली भी है, और कोई थर्ड पार्टी है वहां पेरेंट्स है जहां कास्ट इशू आ रही है, कल्चर, कास्ट इशू, ये सब बहुत चल रहे हैं, जहाँ कहीं ना कहीं आपके पार्टनर आपको छोड़ नहीं सकते हैं, क्योंकि आप बहुत मुश्किल से उनके लाइफ में आए हो और ये बहुत खुशकिस्मत है कि जो आपको इन्हों, इन्होंने आपको पाया, ये कहना चाहते हैं, क्योंकि आप उनकी एंजल हो। क्यों एंजल हो? क्योंकि इन्हें लगता है कि आपने उन्हें बहुत कुछ दिया है, ठीक है, और आपको वो छोड़ नहीं सकते, आपको खो नहीं सकते। भले ही थोड़ा टाइम लगे, भले ही थोड़ा टाइम लगे, आपको वेट करना पड़े, ये वेटिंग करा सकते हैं, लेकिन ये आपको छोड़ नहीं सकते हैं। आज नहीं तो कल मैरिज कमिटमेंट ये देंगे ही देंगे। और इस वक्त ये पर्सन के लाइफ में कुछ अच्छा नहीं चला, हो सकता पेरेंट्स अच्छी बातें नहीं चल रही हैं, या इनके बड़े ब्रदर हैं या अंकल मामा है जो हैं फादर फिगर, वो उनको कहीं ना कहीं दबाव दे रहे हैं आपसे डिस्टेंस करने को, ठीक है। अब ये पर्सन रह नहीं पा रहे और गिल्ट में हैं, सॉरी फील कर रहे हैं कि ये मैंने क्या कर दिया, जितना आपसे वादा किया, जितना आपको प्रॉमिस उन्होंने किया, शायद वो प्रॉमिस आपसे निभा नहीं पाए, लेकिन ये कह रहे हैं कि आपको छोड़ भी नहीं पाएँगे। वो आना चाहते हैं या फिर आपको अपने पास बुलाना चाहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे कॉल मैसेज की संभावना देखिए, कुछ लोग का कॉल मैसेज भी आ रहा है, ठीक है। कुछ के पार्टनर ऐसा है जो करियर पर ज्यादा फोकस कर रहे हैं, जहाँ वो कहीं ना कहीं देखिए आपको मिस तो कर रहे हैं, लेकिन अभी इस वक्त इंपॉर्टेंट क्या है, जॉब, करियर और फाइनेंस, क्योंकि अगर ये रहेगी तो स्टेबिलिटी आएगी। जब वो स्टेबल हो जाएँगे तो उनको कोई नहीं रोक सकता है आपको एक्सेप्ट करने में, चाहे वो सोसाइटी हो, समाज हो, उनकी फैमिली हो या थर्ड पार्टी हो, वो आपको एक्सेप्ट पूरी तरह कर लेंगे, ये डिसीजन लेंगे और एक्शन लेंगे। लेकिन यहाँ वेटिंग एनर्जी आई है, ये इस वक्त आपके पर्सन सोच रहे हैं, लेकिन मतलब ये जुदाई ना, ये डिस्टेंस ना, अब उनको अच्छा फील नहीं हो रहा है। एक दूसरे से डिस्टेंस मेंटेन करके आप एक दूसरे से मूव ऑन भी नहीं कर पा रहे हो, लेकिन कुछ गलतफहमियां की वजह से आपने कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसे प्रॉब्लम क्रिएट कर दिए कि आप दोनों को मिलना थोड़ा मुश्किल हो रहा है और ये पर्सन को अब रहा नहीं जा रहा है। कुछ कर्मा क्लियर कर रहे हैं, ठीक है। हो सकता है आपके पार्टनर हीलिंग प्रोसेस से गुजर रहे हो, लेकिन ये आपको छोड़ नहीं सकते हैं। आप उनकी पावर हो, आप उनकी स्ट्रेंथ हो और आप स्ट्रांग रहो, क्योंकि आप स्ट्रांग रहोगे तो उनकी विल पावर बढ़ेगी, वो और स्ट्रांग होंगे, वो एक्शन ले सकते हैं, ये आपसे कहना चाह रहे हैं। इसलिए आप बहुत ज्यादा उनको किसी चीज को दबाव ना डालें, उनको जबरदस्ती ना करें, क्योंकि खुद बोल रहे हैं कि मैं वेट कराऊँगा, क्योंकि ये लड़ रहे हैं आपके लिए, ठीक है, खुद से लड़ रहे हैं, फैमिली से लड़ रहे हैं। आप मैरिज की बात चले, लेकिन ये मैरिज आपसे करना चाहते हैं क्योंकि आप उन्हें कंप्लीट करते हुए ये कहना चाहते हैं। अगर आप लोग में नाराजगी है, ठीक है, अब तक आप लोग में नाराजगी, झगड़े हुए, फाइटिंग, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है, लेकिन फिर भी ये पर्सन कहीं ना कहीं आपको स्पाइक करते हुए नजर आ रहे हैं और ये कह रहे हैं मैं बहुत जल्द आऊँगा और मैं तुम्हें मनाऊँगा।
बस मुझे एक मौका दे दो। अगर आपने ब्लॉक करके रखा है तो ये कहते हैं अनब्लॉक कर दो या फिर उनसे एक बार बात कर लो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। शायद ये पर्सन आपको मना ले, ठीक है। और हनीमून की प्लानिंग, आपको लेकर हनीमून की प्लानिंग है, क्योंकि ये मैरिज आपसे ही करेंगे ये कहना चाहते हैं और पेरेंट्स से भी ये बात कर रहे हैं, जहां उनकी पेरेंट्स नहीं मान रही है, कुछ ना कुछ बाधाएं, सोसाइटी, समाज, कास्ट इशू, धर्म इशू, एज गैप, इस तरह की बातें आ रही है। जहां ये पर्सन कुछ भी हो ये आपके लिए सोच रहे हैं, क्योंकि आप इस इनको एक ब्लेसिंग की तरह इनके लाइफ में आए हैं। एंजल जो होते हैं एक ब्लेसिंग की तरह लाइफ में आए हैं, जहां पे ये आपको मैरिज से रिलेटेड हनीमून की प्लानिंग कर रहे हैं कि यहाँ जाना है, वहां जाना है, ऐसे करना है, वैसे करना है, इस तरह की एनर्जी मैं देख पा रही हूँ। इस कनेक्शन को वो भुला नहीं पा रहे और इस कनेक्शन को वो समझ रहे कि ये प्योर कनेक्शन, प्योर लव है और मैं इसे छोड़ नहीं सकता हूँ। और ये पूरी लाइफ आपके साथ तो जीना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे कोई है जो मैनिपुलेट करता है, लेकिन ये आपसे कुछ बात शेयर भी करना चाहते हैं। ये आ रहे हैं डियर, देखिए ये आ रहे हैं और ये थर्ड पार्टी इशू, देखिए parents issue, third party issue, और तो ये देखिए कास्ट धर्म इशू का कल्चर जो है ये आप लोग को थोड़ा सा आप दोनों को अलग कर रही है। हो सकता है व्यूअर्स आपके पेरेंट्स भी ना मान रहे हो, जहां आप कंफ्यूज्ड हो। अगर आपकी मैरिज है या फिर कहीं तय हो चुकी है, आपकी मैरिज ठीक हो चुकी है और आपके पार्टनर पेरेंट्स चाह रहे हैं कि आपकी शादी वहां हो, लेकिन आप जिद पे हो कि नहीं, क्योंकि यहाँ कंफ्यूजन भी कि मैं क्या करूं, क्योंकि आपके आपके पार्टनर की तरफ से एक्शन नहीं हो पा रहा है, वो डिसीजन नहीं सुना पा रहे हैं, यहाँ पे आप कंफ्यूज्ड हो, आपको समझ में नहीं आ रहा कि क्या करूं। डिस्टेंस मेंटेन अभी भी दिख रहा है, बहुत लोग के साथ डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं आप दोनों। ये वर्गो हो सकते हैं, कैप्रिकॉन हो सकते हैं, टॉरस हो सकते हैं, जेमिनाई हो सकते हैं, लियो हो सकते हैं। ये साइन मुझे यहाँ पे बहुत स्ट्रांग दिख रहे हैं, लेकिन चेंजेस आ रहे हैं डियर, ठीक है, चेंजेस आ रहे हैं मोमेंट टू मोमेंट। मैं यहाँ एनर्जी देख पा रही हूँ, लेकिन मैं जो यहाँ देख रही हूँ कि कुछ मेरे व्यूवर्स आप भी कम नहीं हो, आपके भी विचार में उथल पुथल मची है। ओवर थिंकिंग करना, अचानक से मूड स्विंग करना, पास्ट में जाना, पार्टनर के बारे में सोचना, कैसे क्या करूं, मतलब आप कभी पॉजिटिव सोच रहे हो, कभी कभी बहुत ज्यादा ओवर थिंकिंग जैसा करने लगते हो, और जब कंफ्यूज जहां है तो आप एक्शन कैसे ले सकते हो, ठीक है, आप एक्शन भी सही नहीं ले पा रहे हो, ठीक है। लेकिन ये पर्सन की ट्रू फीलिंग्स ये है कि आप उनकी एंजल हो, ये आपसे ही मैरिज करेंगे, क्योंकि ये प्लानिंग भी कर रहे हैं कि मैरिज के बाद क्या करना है, कहाँ जाना है, कैसे आपको प्यार करना है, आपको क्या गिफ्ट देना है, जिस तरह की एनर्जी है, यहाँ जाना है, वहां जाना है, प्लानिंग चल रही है। लेकिन अगर घर में प्रॉब्लम चल रही है तो आप दोनों की वजह से चल रही है, जो ये पार्टनर खुद को अकेलापन फील कर रहा है और बहुत ही मिस कर रहे हैं। थर्ड पार्टी, लोमड़ी, जो भी लोमड़ी मैं कहती हूँ थर्ड पार्टी को, थर्ड पार्टी जो है वो लोमड़ी है, ठीक है। किसी के घर में एक है, दो है, क्योंकि देखिए एक, जो शॉर्ट वाला वीडियो बनाया था उसमें भी निकला था, खामोश है, चुप है, आपको मिस कर रहे हैं, बातें छुपा रहे हैं, ठीक है। क्या करे, कितना आपको झूठ बोले, कितना आपको सच बोले, किस पर आप विश्वास करोगे, किस पर आप नहीं विश्वास करोगे, तो ये पर्सन आपको समझा भी नहीं पा रहे, आ, आप मानोगे भी नहीं, ठीक है। देखिए ये पर्सन की आदत है बैलेंस कर कर चलना, ठीक है, दिल और दिमाग को बैलेंस कर कर चलना, वो सोच समझ कर डिसीजन लेते हैं, ठीक है, क्योंकि वो मैस्कुलाइन एनर्जी है। और आप जो इमोशनल हो जाते हो कि अभी का अभी चाहिए मुझे, अभी करे, नहीं तो मैं ये करूंगी, मैं वो करूंगी, मैं वो करूंगा, मैं वो करूंगी, तो ये आपकी फेमिनाइन की एनर्जी होती है। आज तो आज, अभी तो अभी, नहीं तो ओवर थिंकिंग, नहीं तो फाइटिंग, नहीं तो मुझे दो कमिटमेंट, नहीं तो क्लियर करो, ये आपकी एनर्जी नहीं। आपके पार्टनर, फैमिली, सोसाइटी, समाज, रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको देखकर, माहौल को देखकर थोड़ा ये वक्त लेते हैं, फिर आपके साथ ये कमिटमेंट देते हैं, जहां कि आपके पर्सन खुद बता रहे हैं, क्योंकि देखिए ये भी पेरेंट्स से बहुत प्यार करते हैं, ऐसा नहीं है, अपनी फैमिली से बहुत प्यार करते हैं, ठीक है, लेकिन आपसे प्यार करते हैं तो आपको वो जताते नहीं है, क्योंकि अंतर आत्मा का जो एक सोल का जो प्रेम होता है वो है, ये जताया नहीं जाता है, ये फील किया जाता है, ये अनुभव किया जा सकता है, ठीक है। जैसे कि कभी-कभी आप अपने पार्टनर की एनर्जी को पिक करते हो या फिर आपकी एनर्जी को पार्टनर पिक करते हैं, ये तो थर्ड पार्टी पिक नहीं करती है, पेरेंट्स पिक नहीं करते हैं, आप दोनों एक दूसरे की एनर्जी को पिक करते हो, तो यहाँ पे वो भी सोचना है, ठीक है। कभी-कभी आपकी हैवी एनर्जी आ जाना, काम करते हुए अच्छा मूड होते हुए अचानक से आपका मूड स्विंग हो जाता है, तो क्यों होता है? या फिर कर्मा रिलीज हो रही है, हीलिंग चल रही है, या फिर आपके पार्टनर की एनर्जी आप पिक कर रहे हो, उनका मूड स्विंग हो रहा है, आपको मिस कर रहे हैं, ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, फाइटिंग चल रही है, तो आप इस एनर्जी को भी पिक करते हो, ठीक है। तो इस एनर्जी को समझने की कोशिश कीजिए। हाँ, एक व्यूअर्स ने मेरे पूछे, कल रात में पूछा डियर कि ये सच है मैम, ठीक है, अगर आपको एनर्जी पे शक है तो फिर शक वाली एनर्जी ये आपकी नहीं हो सकती, मतलब आपने वैसे ही एक्सेप्ट किया, ठीक है। आपने कैसे एक्सेप्ट किया? तो एनर्जी को जैसे आप एक्सेप्ट करोगे लाइफ में वैसे ही आप पाओगे, ठीक है। तो आपने पूछा मेरे व्यूअर से क्या ये सही है मैम, ऐसा है क्या? तो अगर आपके मन में ये थॉट्स आ गया तो फिर आपने वही एक्सेप्ट किया है। अगर पॉजिटिव वे में लिया है आपने कि यस ये मेरे पार्टनर की एनर्जी है, तो आप पिक कर सकते हो, अनुभव कर सकते हो। अगर आपने सवाल रख दिया तो ये आपके लिए होते हुए आप वो चीज को अनुभव नहीं करोगे, जहां ब्लॉकेज क्रिएट करोगे, ये कर्मा को और बैड कर्मा की ओर बढ़ोगे, क्योंकि आपको कर्मा भी क्लियर करना है। तो यहाँ पे ये मुझे समझाना जरूरी है। देखिए, ये कहना चाहते हैं तुमसे गुस्सा होकर जो भी मैंने डिसीजन लिया है, आपके पर्सन कहना चाहते हैं आज मैं उलझ चुका हूं, ठीक है, और तुम बिना सोचे समझे डिसीजन मत लेना, ठीक है।
मैं मिस कर रहा हूँ, बहुत ही मिस कर रहा हूँ, सेपरेशन में ओवर थिंकिंग करूँ, शायद तुमसे शेयर नहीं कर रहा हूँ। बोलने से कोई फायदा नहीं, क्योंकि आपसे अगर ये बोलेंगे तो फिर आप कुछ और सवाल जवाब करो, लेकिन इस एनर्जी में नहीं है कि ये किसी का बात सुने, ठीक है डियर। ये किसी का बात नहीं सुन सकते, ये खुद अकेले रहकर खुद पर काम कर कर अपने दिल और दिमाग को बैलेंस कर कर ये आपकी तरफ बढ़ रहे हैं डियर, ठीक है। तो यहाँ पे ये एनर्जी निकल कर आ रही है, ये पर्सन बहुत कोशिश कर रहे हैं आपसे कनेक्ट करने का, बहुत पैशनेट हो रहे हैं आपसे मिलने का। आप मौका दे दीजिए, आपने ब्लॉक किया है तो अनब्लॉक कर दीजिए। यहाँ ओवर थिंकिंग कर रहे हैं क्योंकि कुछ भी बात नहीं मान रही है, कोई बात नहीं मान रहा है, ना आपसे बात हो रही है ना आप उनसे उनको अनब्लॉक कर रहे हो। इधर थर्ड पार्टी इश्यू है, उधर फैमिली है, इधर बच्चे हैं, इधर कास्ट इश्यू है, सोसाइटी है, वर्क है, काम है, स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी है, तो हर चीज इनके लाइफ में चला है। शायद आपको ना पता हो और उनको कोस रहे हो, तो आप वही चीज आपको रिटर्न मिलेगा। यहाँ पे ये एनर्जी मुझे नहीं दिख रही है। आपके पार्टनर आपको इस वक्त बहुत मिस कर रहे हैं और आपकी तरफ बढ़ते हुए आ रहे हैं, लेकिन बाबू थोड़ा वेटिंग एनर्जी हो सकता है, एक दो तीन ऐसी भी एनर्जी हो, तो किसी के लिए एक है, किसी के लिए सिक्स है, किसी के लिए फाइव है, किसी के लिए फोर है, किसी के लिए थ्री है। तो इस तरह की एनर्जी आपकी तरफ, आपके पार्टनर आपकी तरफ बढ़े, लेकिन वेटिंग एनर्जी भी है डियर, ठीक है। लेकिन इस वक्त आपके पार्टनर आपको मिस कर रहे हैं, आप उनकी जान हो, एंजल हो, मैरिज की तैयारी कर रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं, लेकिन बात नहीं बन रही, जहां ये डिप्रेशन, टेंशन, ओवर थिंकिंग कर रहे हैं। हो सकता है किसी के पार्टनर आपको चाहते हुए भी आपको शो नहीं कर रहे हैं, ठीक है। कुछ के पार्टनर आपके तरफ बढ़ तो रहे हैं, लेकिन ये आपको बोल सकते हैं कि थोड़ा वक्त दो, मैं करियर पर फोकस कर रहा हूँ, सब कुछ ठीक हो जाएगा। ये आपको दिलासा भी दे सकते हैं और डिसीजन एक्शन ये लेंगे, लेकिन डिवाइनिंग टाइम पर, ठीक है। अगर आप कंफ्यूज हो तो देख लीजिए आपके पार्टनर इस वक्त बात करते हैं तो आप बात कर सकते हो, या फिर आपको वेट करना है तो कर सकते हो, या फिर लाइफ में आप आगे भी बढ़ सकते हो, क्योंकि सबकी अपनी पर्सनल लाइफ होती है, ठीक है डियर। और ये कलेक्टिव रीडिंग है तो होता है कभी-कभी आपका डिसीजन लिया हुआ भी सही जाता है, इसलिए सोच लीजिए, समझ लीजिए, तब आप लाइफ में आगे बढ़िए। इस वक्त आपके पार्टनर आपको मिस कर रहे हैं, मिलना चाहते हैं, आपकी तरफ धीरे धीरे बढ़ रहे हैं डियर, वेट करा सकते हैं, लेकिन आप उनकी जान हो, एंजल, लेकिन ये आपको ही अपना जीवन साथी बनाना चाहते हैं और आप लोग इनर वर्क कर रहे हो, हार्ड वर्क कर रहे हो बाबू, तो ये छोड़ना नहीं। अगर नहीं कर रहे हो तो शायद आप कुछ ज्यादा ही वेट कर सकते हो। इनर वर्क, सेवन चक्रा का मेडिटेशन, ठीक है, आप अपनी हीलिंग जरूर करें सेवन चक्रा का, तो आपके पार्टनर आपके साथ एक्शन ले सकते हैं, ठीक है। तो ये थी आपके पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स, उनकी करेंट एनर्जी, सिचुएशन ठीक नहीं है, मिसिंग एनर्जी बहुत स्ट्रांग है, तो खुद को हील कीजिए, अपने पार्टनर के लिए भी हीलिंग सेंड कीजिए, ठीक है। आपको हमसे बिछड़े हुए एक जमाना बीत गया, वो खुद तरफ रहे डियर आपके पर्सन। ये गाना आप सुन लेना, शायद मुझे पूरी पूरी तरह से ये गाना नहीं आता ना, अचानक से आता है, जो भी गाना आता है वो डिवाइन की तरफ से आता है, चैनल सॉन्ग आता है तो मैं गा देती हूँ, इसलिए कि मुझे याद रहता नहीं है तो शॉर्ट सा गा देती हूँ। बस यही गाना मुझे बार बार आ रहा है।
आपको हमसे बिछड़े हुए एक जमाना बीत गया। मैं भी सुनूँगी डियर, ठीक है, मैं भी सुनूँगी आराम से गाना का मीनिंग क्या है। कुछ तो बात है क्योंकि स्ट्रेस भी ले रहे हैं और ये गाना सुनने से आप अपने पार्टनर की एनर्जी पिक कर पाओगे। अगर आप इसमें आपको कुछ ऐसा फील हो रहा है, वो गाना सुनोगे तो हर वर्ड, हर शब्द, हर गाना का टोन में आपके आपके पार्टनर की एनर्जी पिक होगी जो आपसे वो कहना चाहते हैं। तो एंजल्स मैसेज भी ऐसे ही देते हैं। कभी आप थॉट्स लाओगे ना गाने का, अचानक से गाना गुनगुना रही है या फिर कहीं से अचानक से आपके पार्टनर का जैसे लेटर्स दिख रहा, लेटर नाम दिख रहा है, उनके लेटर्स दिख रहे हैं, तो इस तरह का कुछ आपको साइन बार बार मिल रहा है, तो आपके पार्टनर रीयूनियन चाहते हैं, आपके तरफ बढ़े, आपको बहुत मिस कर रहे हैं। लेकिन इस वक्त आपको इसी तरह आपको गाना भी दिमाग में थॉट्स आने लगेंगे। वो गाना हमेशा सुनिए क्योंकि उस गाने में जिस एनर्जी में आपके पार्टनर रहेंगे वो एनर्जी आपको मिल जाएगी, आपके पार्टनर आपसे क्या कहना चाहते हैं। उस गाने को हमेशा सुनिए क्योंकि वो चैनल सॉन्ग होते हैं जो आपके क्राउन चक्रा में, माइंड में आते हैं, जो आपके इंट्यूशन के थ्रू आप उनको पिक कर पाते हो, ठीक है। तीन बात को याद रखना, ठीक है। तो ये थी आपके पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स, उनकी करेंट एनर्जी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें। Thank you so much.